Hello, welcome back to my channel. और आज मैं आपको साड़ी से doormat बनाना बता रही हूँ, जो कि मेरी purani saree है जिसमें जो ख़राब हो चुकी है। मैंने उसकी फॉल निकाल दी है और उसका एक जो सिरा है वो ले लिया है मैंने। पल्ले के साइड से मैंने एक एक साथ पूरा सबको इकट्ठा कर लिया है साड़ी को और उस पर रबर बैंड लगा दिया है मैंने। तो ये इस तरह से देखिए आप मैंने कैसे रबर बैंड लगाया है और फिर अब मैं इसे गोल घुमाऊंगी साड़ी को। तो पूरी साड़ी को इकट्ठी करके और उसे गोल घुमाना है इस तरह से, और उसको मैं सुई और धागे की सहायता से इसे सिलूँगी भी। तो एक सुई लेना है और उसमें पक्का धागा डालना है और इस तरह से ये मैं सुई को इसमें डालूँगी और इसको घुमाना बिल्कुल टाइट हाथ से है, क्योंकि इसका जो जो गोलाई है वो अच्छे से बनेगी अगर टाइट हाथ होगा तो। तो इस तरह से ये गोल घुमाते जाएंगे और इसे सिलते जाएंगे। तो इस तरह से ये मेरा साड़ी का जो मैं doormat है ये मैं बना रही हूँ। तो आप इसे इस video को लास्ट तक देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मैंने कैसे बनाया है इसे। तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसे गोल घुमाया है और घुमाने के साथ मैं इसे सिलती भी जा रही हूँ। साथ में थोड़ा सा घुमाना है, फिर सिलना है, फिर घुमाना है, फिर सिलना है। तो इस तरह से ये चलता रहेगा आगे भी। तो ये देखिए मैं किस तरह से इसे घुमा रही हूँ। और फ्रेंड ये वाला video जो है मेरा रिक्वेस्टेड video है। तो मुझे मेरे इसके पहले भी एक साड़ी का video आया था जिससे मैंने साड़ी से doormat बनाया था, तो वो सभी लोगों ने बहुत पसंद किया है उसे। तो वो मेरे इस video के आई आई बटन में मैं उसे डाल दूँगी वो video को, तो अगर आपने नहीं देखा हो तो देख लीजिए। उसी video पे एक ने एक रिया मैम है, उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि आप साड़ी से ही एक और doormat बनाइए। तो मैंने ये साड़ी का doormat इसीलिए लेके आई हूँ आप लोगों के लिए मैं। तो ये देखिए मैंने इसमें ना कोई बेस बनाया है और ना ही कोई एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है, ना कोई कैंची का यूज़ किया है, ना साड़ी को काटना है, ना चिंदी बनाना है, कुछ नहीं करना है इसमें। ओनली इसे इस पूरी साड़ी की साड़ी ही ली है मैंने। और जो इसके पहले वाला video जो मेरा साड़ी का है आ, वो भी सेम ऐसा ही है। मैंने उसमें कोई कैंची का यूज़ नहीं किया है, ना साड़ी को फाड़ा है, कुछ भी नहीं किया है। ओनली पूरी की पूरी साड़ी लेना है और उसे बस गोल घुमाना है इस तरह से। तो ये देखिए मेरा ये इस तरह से मैं घुमाती जा रही हूँ और इसे सिलती जा रही हूँ। और जितना घुमाना है उतना ही सिलना है, क्योंकि आप ज़्यादा घुमा भी लेंगे तो वापस से खुल जाएगा, इससे कोई मतलब नहीं है। इसलिए वहीं के वहीं एक थोड़ा सा घुमाना है, लेकिन टाइट हाथ से घुमाना है और उसे फिर सिलना है। और हाँ फ्रेंड, इसमें सुई जो है वो थोड़ी सी लंबी वाली लेना है, जो बड़ी सुई आती है वही वाली लेनी है सुई, क्योंकि छोटी सुई जो साड़ी होती है वो मोटी हो, बड़ी होती है, चौड़ी होती है और उसका जो राउंड है वो थोड़ा मोटा थिक होता है, इस वजह से तो ये सुई है वो घुसेगी नहीं और घूम छोटी वाली सुई तो गुम ही हो जाएगी उसके अंदर, इसीलिए लंबी वाली सुई लेना है इसमें।
तो ये मैंने देखिए लंबी वाली सुई से मैं इसे सिल रही हूँ और जब ये थोड़ा बड़ा हो जाता है तो सिलना और भी आसान हो जाता है। और फ्रेंड इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। अगर आप नए हैं तो आपको तीस मिनट में बन जाएगा और अगर आप पहले से भी इस तरह से कुछ बनाते आ रहे हैं तो ये बस दस पंद्रह मिनट का काम है और ये इस तरह से doormat बन के रेडी हो जाएगा। और साड़ी तो हम यूँ ही ऐसे ही किसी फेंक देते हैं या ऐसे कर देते हैं तो इस वजह से और इससे अच्छा कि हम घर में ही doormat बना लें ताकि हमको यूज़ यूज़ में भी आ सके और मार्केट में वैसे भी doormat तो हैं जो उनके रेट तो आपको पता ही है कि कितने होते हैं। और ये हम और साड़ी अगर हमारी पुरानी हुई या उसमें छेद हो गए, जैसे मेरी ये वाली साड़ी में छेद हो गए थे तो मैं इसे वैसे भी पहनना मैंने बंद कर दिया था। तो अब ऐसी साड़ियों को हम क्या करें जो अच्छी भी दिखती हैं लेकिन हम इन्हें फेंक भी नहीं सकते हैं, ना इसका कोई यूज़ है तो फिर इस तरह से doormat बना लीजिए ताकि आपको काम में आ जाएंगे ये। तो ये देखिए कि किस तरह से ये बन के रेडी हो गया है मेरा। यहाँ पे इसको लास्ट तक सिलते जाना है, लास्ट तक गोल घुमाते जाना है और इसका जो लास्ट का हिस्सा है उसे गोल घुमा के और इस तरह से सिल देना है ये यहीं के यहीं पे। तो ये देखिए कितना अच्छे से ये सिल गया है और इस तरह से आप घर में बना सकते हो, बहुत ही आसान है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है इसको बनाने में, बहुत ही इजी है। तो अगर फ्रेंड आपको ये मेरा video अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अगर आप लोगों को इस तरह के video मेरे पसंद आते हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करिए आप, मैं आपकी रिक्वेस्ट को पूरा करूँगी। आप जिस तरह से बोलेंगे मैं उस तरह से बनाने का ट्राई करूँगी। अगर आपको साड़ी के अलावा भी और किसी चीज़ का जो आपके यहाँ फालतू पड़ा है और वो चीज़ आप उससे आपको कुछ बनाना सीखना है तो आप उसे ज़रूर बताइएगा मुझे, तो मैं ज़रूर आपकी रिक्वेस्ट को पूरा करने की कोशिश करूँगी।
इस video को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और न्यू है तो सब्सक्राइब करिए। और मैं इस आई बटन में मैंने पुराना जो video है मेरा साड़ी वाला वो मैंने इसमें डाल दिया है, आप ज़रूर देखिएगा। Thank you so much.